Hello student, welcome to our YouTube channel. तो स्टडी विद GIRI Sisters में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और यदि आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए ताकि हमारे इस चैनल के ज़रिए आपको बहुत कुछ मिल सके, बहुत कुछ जो हम लेते आ रहे हैं वीडियोस चैप्टर वाइज और क्वेश्चन वाइज, ताकि आपको आंसर मिल सके। इसके लिए आप ज़रूर सब्सक्राइब करिए और भी शेयर ज़रूर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग। जैसे एमसीक्यू हम मैंने प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने देखा और बहुत अच्छा मुझे रिस्पांस मिला है। और आगे मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ संक्षिप्त उत्तर दीजिए, यानी कि very short type questions with answers. Chapter का नाम है, हमारा चैप्टर चार है जिसका नाम है इम्यूनिटी जो है ना, Biology एंड ह्यूमन welfare, जीव विज्ञान एवं मानव कल्याण चैप्टर का नाम है। इसके जरिए मैंने बहुत सारे वीडियो भी अपलोड कर दिए हैं और आगे भी वीडियो आते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, संक्षिप्त उत्तर दीजिए। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, एंटीवेनिन का उपयोग किस रोग के उपचार में किया जाता है? एंटीवेनिन का उपयोग यानी कि यूजेस क्या है एंटीवेनिन का? तो सर्पदंश में यानी स्नेक बाइट्स में इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है कि मवाद क्या है, पस क्या होता है? तो पस क्या होता है, एक थिक फ्लूइड होता है कॉज्ड बाय इन्फेक्शंस, जो इन्फेक्शन के कारण होता है। दैट इंक्लूड्स वाइट सेल्स, जिसमें वाइट सेल्स भी होते हैं और सेलुलर सेलुलर डेब्रिस होते हैं, मे बी वाइट और येलो भी हो सकते हैं। मवाद बैक्टीरिया फफूंद संक्रमण के दौरान सूजन के स्थल पर बनने वाला एक बहिर्मुखी, मतलब जिसके बहुत सारे मुख हो, इस तरह का सफ़ेद, पीला या भूरा होता है, इसको मवाद कहा जाता है या पस कहा जाता है। ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, प्रोफाइलैक्सिस क्या है? प्रोफाइलैक्सिस को वैज्ञानिक भाषा में, टीकाकरण को वैज्ञानिक भाषा में प्रोफाइलैक्सिस भी कहा जाता है। ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, चेचक के टीका का आविष्कार किसने किया था? उसको देखते हैं। तो प्रोफाइलैक्सिस क्या है, ये तो आपने देखा है कि टीकाकरण को वैज्ञानिक तौर पर प्रोफाइलैक्सिस कहा जाता है। चेचक के टीका का आविष्कार किसने किया था? तो डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीका का आविष्कार किया था। ये हमने पहले भी पढ़ रखा है कि चेचक के टीका का आविष्कार डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने किया था। और कैसे किया था कि 1896 में डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने जो सर्वप्रथम चेचक के विषाणु यानी कि स्मॉल पॉक्स वायरस के अस्तित्व की खोज की थी, यानी उसके प्रेजेंस की खोज की थी। और 1898 में गाय के चेचक के विषाणु काउ पॉक्स वायरस से सबसे पहला उन्होंने स्मॉल पॉक्स के को एक टीका तैयार किया था, एक वैक्सीन तैयार किया था, जिसको लैटिन भाषा में वैका कहा गया। वैका का मतलब होता है गाय यानी काऊ। और बाद में लुइस पास्चर ने उनके इसी नाम के उनके टीकाकरण के खोज की विधि के नाम पर उनके वैज्ञानिक उपलब्धियों के बारे में उन्होंने इसका टीकाकरण यानी उनके नाम के आधार पर ही जिन्होंने काऊ के वैक्सीन का जो खोज किया था उनके ही कारण टीकाकरण यानी वैक्सीन शब्द का आविष्कार किया। ठीक है, तो चेचक के टीका का आविष्कार किसने किया? Doctor Edward Jenner. Rabies का टीका किसने तैयार किया था? तो लुइस पास्चर ने तैयार किया था इसी विधि के द्वारा ही जिसको डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने तैयार किया था पहले काउपॉक्स वायरस के, काउपॉक्स वायरस से जो सबसे पहला चेचक का वायर, चेचक का टीका बना, उसी विधि से उन्होंने तैयार किया रेबीज का वैक्सीन। टीका शब्द का आविष्कार किसने किया था? तो मैंने बताया कि लुइस पास्चर ने किया था। उन्होंने उसके एडवर्ड जेनर के उपलब्धियों के कारण उनके ही वैक्सीन नाम के आधार पर टीका शब्द का उपयोग किया था, टीका शब्द का आविष्कार किया था। बच्चे को डीपीटी का टीका किस उम्र में लगवाना चाहिए? तो बच्चे को डीपीटी का टीका तीन से बारह माह यानी कि थ्री टू ट्वेल्व मंथ्स के अकॉर्डिंग लगाया जाता है, उसके भीतर में लगाया जाता है। ठीक है, मनुष्य में किस उम्र में टिटनस बूस्टर का टीका लगाया जाता है? मनुष्य में किस उम्र में टिटनस बूस्टर का टीका लगाया जाता है? ये सभी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। सिक्सटीन ईयर्स में आप सभी भी लगवा लीजिएगा। ये गवर्नमेंट में बहुत, गवर्नमेंट संस्थान जितने हैं ना उन सब में बहुत अच्छी तरह से उपलब्ध है और ये बूस्टर डोज लगवाना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो टिटनेस बूस्टर ज़रूर से लगाना है सभी को। एड्स रोग के कारक का नाम लिखिए। तो एड्स रोग के कारक का नाम है एच I V virus, जिसको ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस भी कहा जाता है। ठीक है, और एक विश्वव्यापी असंक्रामक रोग का नाम बताइए। तो विश्वव्यापी असंक्रमण, असंक्रामक मतलब क्या हुआ कि एक दूसरे में ये संक्रमण न फैले। जिस तरह की खांसी, सर्दी, जुकाम और कोरोना वायरस फैल रहा है ना, उसी तरह से ये बीमारी नहीं फैलती है, ये अपने आप ही होती है, हमारे डिफिशियंसी के कारण होती है, हमारे शरीर की खुद की कमी के कारण होती है। तो ऐसा असंक्रामक रोग क्या हो सकता है? हार्ट अटैक भी हो सकता है, डायबिटीज़ भी हो सकता है, थायराइड वगैरह भी हो सकता है, जो बहुत विश्वव्यापी है। मतलब हर तीसरे व्यक्ति को या हर दूसरे व्यक्ति को कहिए तो डायबिटीज़ है या हार्ट अटैक हो रहे हैं। ठीक है, मलेरिया रोग के कि, मलेरिया रोग किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो हम लोग जानते हैं मलेरिया रोग किस प्रोटोजोआ के कारण होता है, इसका नाम है प्रोटोजोआ का प्लाज्मोडियम वाइवक्स। ठीक है, डिप्थीरिया रोग का कारक का नाम क्या है? तो डिप्थीरिया रोग के कारक का नाम क्या है? कारिनो बैक्टीरी बैक्टीरियम डिप्थेरी इसका कारक है, इसके कारण ही डिप्थीरिया रोग होता है। और थर्टी नंबर का क्वेश्चन है जिसको मैंने लिखा नहीं है, आपके स्क्रीन पे नहीं दिख रहा है। एक रोगाणुवाहक यानी कि वेक्टर का नाम बताइए जो रोगों को वाहक करते हैं यानी रोगों को लेकर चलते हैं। तो सबसे पहले तो मच्छर आता है जो डेंगू, मलेरिया जैसे वायरस को लेकर घूमते रहते हैं। तो एक रोगाणुवाहक है यानी रोग को लेकर जो घूमने वाले हैं यानी वेक्टर को कहा जाता है क्या? हाँ, मच्छर और मक्खी। मक्खी भी बहुत सारे रोगों को जन्म देती है ना, उनके ज़रिए ही वो बैक्टीरिया या वायरस इधर उधर ट्रांसमिट होते रहते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। तो मैं यहाँ पर वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस के साथ साथ आप लोगों को फिलअप भी करवा रही हूँ। ठीक है, उसके बाद मैं कोशिश करूँगी कि जल्दी संक्षिप्त उत्तर वाले यानी कि short type questions with answers मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँ। सो हमारे इस चैनल में बने रहिएगा। तो देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए, ये आपके बुक से दिया गया, मैंने यहाँ पर सिर्फ लिख रखा है। प्रतिवर्ष विश्व में फिलअप्स है, रोग से इतने बच्चों की मृत्यु हो जाती है। तो किस रोग की वजह से मृत्यु हो जाती है? निमोनिया की वजह से मृत्यु हो जाती है। और सबसे बड़ा अभी क्या हो रहा है कि जिस जब से कोरोना वायरस आया तब से हर व्यक्ति को निमोनिया का ही लक्षण दिखाई देता है, हर व्यक्ति को ही सिम्टम्स नज़र आते हैं निमोनिया के। तो पहले बच्चों में इस तरह की वृद्धि हो रही थी, जब से कोरोना आया तब से बड़ों में भी इस तरह की वृद्धि हो रही है। और अबाउट फिफ्टी ईयर्स या फिफ्टी टू सिक्सटी ईयर्स के बीच में जिसको नहीं भी कुछ हो रहा है उनको भी निमोनिया का वैक्सीन लगाया जा रहा है। पहले बच्चों में भी लगाया जाता था वैक्सीन, लेकिन अब फिफ्टी टू सिक्सटी ईयर्स के बीच में भी बड़ों को भी लगाया जाता है, नहीं जो काफ़ी ज़्यादा एजेड होते जा रहे हैं, क्योंकि जब एक बार ये फेफड़े में इन्फेक्शन हो जाता है तो क्या हो रहा है, कोरोना कारण तो फेफड़े में इन्फेक्शन हो रहा है ना, तो कोरोना कारण जो फेफड़े में इन्फेक्शन हो रहा है तो उसी कारण वैक्सीन लगाया जा रहा है ना। तो अभी विश्वव्यापी ये इतने बच्चों की पहले मृत्यु होती थी, अब तो सबकी भी इस तरह से कोरोना आने के कारण सबके लिए ये बहुत बड़ा खतरा हो गया है। रोगाणुओं को नष्ट करने के लिए जो सेकेंड नंबर है, रोगाणुओं को नष्ट करने के लिए डब्ल्यूबीसी द्वारा क्या उत्पन्न किया जाता है? एंटीबॉडी उत्पन्न किया जाता है। थर्ड नंबर है शारीरिक द्रव, द्रव्य कहिए, रक्त और क्या है, लसिका है। देखिए यहाँ पर स्क्रीन पे दिख रहा है आप लोग को, मैं यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर देती हूँ, आप लोग आंसर अच्छे से देखिएगा, ठीक है। लसिका है। उसके बाद है कि विषैले रसायनों को नष्ट क्या करता है? विषैले रसायनों को एंटीटॉक्सिन्स नष्ट करता है, ठीक है। आप लोगों को दिख रहा है स्क्रीन पे एंटीटॉक्सिन्स। उसके बाद क्वेश्चन है कि मलेरिया रोग किस मच्छर के कारण, यानी फिलिप्स है, मच्छर के कारण होता है, मादा एनोफिलिस के कारण होता है, मादा एनोफिलिस। डेंगू रोग का संचरण किस मच्छर के कारण होता है? तो उसका मच्छर का नाम है एडिस मच्छर, जिसको कहा जाता है। शरीर के इम्यूनिटी को नष्ट करने वाला रोग होता है एड्स कहा जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है। उसके बाद है राइजोबियम कोशिकाओं पर नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने के लिए क्या होते हैं? तो मेगा प्लास्टिड्स होते हैं, मेगा प्लास्टिड्स होते हैं जिसके कारण नाइट्रोजन का स्थिरीकरण, स्थिरीकरण होता है, स्थिरीकरण होता है, ठीक है। उसके बाद ईस्ट क्या है? एक एक लाभदायक फंगाई है, जिसको फंगी भी कहा जाता है, फंगाई भी कहा जाता है। एक निसंक्रामक पदार्थ यानी कि का नाम लिखिए तो सबसे ज़्यादा जो यूज़ में आने वाला है, जिसको आप लोग बहुत ज़्यादा ऐड देखते हैं टीवी वगैरह में, तो वो है लाइजॉल, जो डिसइनफेक्टेंट का काम करता है, यानी निसंक्रामक पदार्थ का काम करता है। देखिए जो नीचे में जो संक्षिप्त उत्तर है संक्षिप्त उत्तर दीजिए, इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग के लिए ले आऊँगी। तो आप लोग हमारे इस चैनल पे बने रहिए और thank you आप सभी का, आप सब हमारे लिए बहुत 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 स्पेशल हैं और अपना ध्यान रखिए और स्टडी करिए अच्छे से, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.